pcs current news programme में आपका स्वागत है। pcs current news में चर्चा का विषय है Operation Dudhi. हाल ही में assam rifles ने भारत के सबसे सफल आतंकवाद रोधी अभियान Operation Dudhi में जीवित बचे सैनिकों को सम्मानित किया है। Operation Dudhi की 31वीं वर्षगांठ पर शिलोंग में ऑपरेशन के दिग्गजों और उनकी पत्नियों को सम्मानित किया गया। लेफ्टिनेंट जनरल पीसी नायर ने हाल ही में नेपाल की यात्रा के दौरान ऑपरेशन के कुछ नायकों से मुलाकात की थी। आतंकवादियों ने 14,000 फुट ऊंचे ईगल दर्रे को पार करने के बाद भारतीय क्षेत्र में घुसपैठ की थी। जान लेते हैं Operation Dudhi के बारे में। यह ऑपरेशन 1990 से उन्नीस सौ बानवे तक Jammu और कश्मीर में चलाया गया। नायब सूबेदार पदम बहादुर छेत्री के नेतृत्व में चलाया गया था। assam rifles की 7वीं बटालियन के 15 सैनिकों की एक टीम ने 5 मई 1991 को Jammu Kashmir में 72 पाकिस्तान प्रशिक्षित चरमपंथियों को मार गिराया था और 14,000 फीट पर 13 अन्य को पकड़ लिया था। assam rifles के दो जवान राइफलमैन कामेश्वर प्रसाद और रामकुमार आर्य 6 घंटे की बंदूक की लड़ाई के दौरान शहीद हो गए। जान लेते हैं assam rifles के बारे में। assam rifles भारत का सबसे पुराना अर्धसैनिक बल यानी पैरामिलिट्री फोर्स है। इसका गठन ब्रिटिश राज में वर्ष 1835 में किया गया था। इसका आदर्श वाक्य उत्तर पूर्व के प्रहरी यानी sentinels of the north east है। यह गृह मंत्रालय के अधीन कार्य करता है, जबकि इसकी पेरेंट एजेंसी भारतीय सेना है। assam rifles का मुख्यालय शिलोंग में है।